गुड मोरी यारी बड़ी सक्सिस्मेंट देवबन नाफका फीर से स्वागत हैं। आज कि इस वीडियो में हम करते हैं पंचायती राज का स्रिसभाग। तो पंचायती राज में जो इससे पहली वीडियो में हमने किया था। कि ये कब लागू हुआ किस राज्य में लागू हुआ और इसके क्या-क्या चरण होते हैं। इसकी मतदान पढ़नाली क्या होती है। आज हम चर्चा करने वाले हैं कि पंचायती राज वर्ष्था के चरण कितने होते या इस्तर कितने होते टियर्ड। जैसे उत्तर परदेश में तिरी इस्तरिये पंचायती राज सिस्टम लागू है ऐसे भात के कौन कौन से राज्ये जिन में तिरी इस्तरिये थ्री टियर पंचायती राज सिस्टम ये लागू है या कहीं पर दो टियर वाला भी है कि दियु इस्तरिये या कहीं पर सिंगल टिय या एक इस तरिये पंचायती राज वयवस्ता भी हैं इन तमाम पहलों के बारे में आज घ्यानता से चर्चा करने वाले हैं तो इस्टार्ट करते हैं कि पंचायती राज वयवस्ता के इस तरे कि टीयर्ड तेहना review का मीनिंग क्या होता है पंक्ति जैसे एक के उपर एक चीज़ हम रखते हैं कुछ, इसको अगर उदारण से हम समझते हैं, तास की जो गड़ी होती, तास एक के उपर एक रखा जाएगा, वो क्या क्या लाएगा, tiers, यानि कि पंक्ती में रखे गए हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि जैसे ट्रेड में हम रिजर्वेशन कराते हैं, आरक्षन कराते हैं, उसमें भी कोई कोच होते हैं, उनमें टियर्ड होती है, बर्थ एक के उपर एक होती है, इस विशे में हम बात करते हैं कि कौन-कौन से इस्तर या टियर्ड वहाँ पर बनाए गया ह सबसे पहले बात करते हैं कि एक इस्तर की एक इस्तरी है एक इस्तरी है पंचायती राज वाश्था यानि कि सिंगल टियर्ड सिंगल टियर पंचैती राज़ वास्था कीन राज्य में लागो है और वहाँ पर इसके चरण क्या होते हैं उत्तर परदेश के अगर बात करते हैं पंचैती राज अधीनिएम उत्तर परदेश पंचैती राज अधीनियम 1947 उसमें थ्री टियर थे, सबसे निचल इस तर पर क्या जाएगा, ग्राम पंचायत, फिर बलोक परमुख, जिसको छीतरी पंचायत भी कहते हैं, या फिर जीला पंचायत या जीला परिसद, लेकिन कुछ राज्ये ऐसे होंगे, उनमें एक ही इस्तर होगा, एक इस्तर ही है, इस सदस्यों का एक मुख्या होगा, जिसको ग्राम पर्धान या फिरम परमुख भी बोल सकते हैं, एक इस्तरी पंचायती राजववस्ता किन किन राज्यों में है, एक तो केरला, केरला में केवल एक ही इस्तर होगा, एक टियर होगी, सिंगल टियर, सेकिन आ जाएगा, सिक्किम, सिक्किम राज्ये में क्या जाएगी, सिक्किम होगी, सिंगल टियर, एक इस्तरी है, एन इसके बाद तिरपूरा, तिरपूरा में भी क्या होगी, एक इस्तरी है, पंचायती राजववस्ता लागु हैं, और एक मनिपूर, मनिपूर, मनिपूर का अगर कुछ को हम छोड़ देते हैं कुछ भागों को छोड़ कर शेश तीरपुरा में क्या होगा एक इस्तरिय पंचायती राज लागो हैं तो इसमें राज्य कितने हो जाएंगे थी फोर फाइव पांच राज्ये भारत में पांच राज्ये ऐसे हैं जिनमें एक इस्तरिय पंचायती बवस्टा, दो इस तरिये, पंचायती राज वस्था, ना टू टियरद, ये कहां कहां पढ़ दागी हैं उसके टियर क्या होंगे, कौन कौन सी इसमें संस्थाय होंगी, सबसे निचले इसतर पर ग्राम पंचायत उससे उंचे वाले या उपर के इस तर पर आ जाएगी खेत्र अंधरांद पंचायत और सेकिंड इसके ऊपर जो होगी कौन से आजएगी है छेत्रिय पंचायत इसका दोश्रा नाम भी होता है पंचैट समीति हैं पंचायत समिति हैं हमारे यहां पर इसको ब्लोक बोलते हैं जैसे ब्लोक परमुख बनता है या एक अधिकारी होता है इसका ब्लोक डवलफ्मेंट ओफिसर इसमें क्या जाएगा दो ही इसमें टियर होंगेगें दो इस्तर होंगे पहला नमबर । ग्राम पंचायथ सैक्पिन लिए पंचायथ यह दिएस्तर हैं पिछली वीडियो में हमने बतायथा कि ग्राम रूलर किसे कहती हैं गाउं या ग्राम लोग किर्शिकारिया किर्शिगत कारिय करते हो और नगर क्या हो जाएगा जहां पर 75% लोग नोन एक्रिकल्चर एक्टिविटीज में इंगेज होने चाहिए उसे हम नगर बोलते हैं तो ग्राम पंचायत यह कितने राज्यों में होगो टू टियर यह लगवग पांस राज्य में आजाएगी कौन कौन से एक तो मद्देपरदेश MP MP में टू टियर सिष्टम लगव हैं मद्देपरदेश सेकिंड नंबर आजाएगा हरियाना हरियाना नंबर थर्ड करनाटक करनाटक एक करनाटक राज्य होगा इसमें क्या हो जाएगा टू टियर एक यहीं पर हो सकता हैं मद्ध्यपर्देश हरियाना करनाटक और असम असम में भी क्या हो जाएगा टू टियर्ड और नंबर फाइव आजाएगा उडिसा उडिसा इन पांचों राज्यों में जो पंचायती राज़ वाईवस्ता होगी वो टू टियर्ड होगी उसमें दो ही इस्तर होंगे सबसे संद्धे निचला इस्तर कों सा होजाएगा ग्राम पंचायत और उससे ऊपर का इस्तर पंचायत समुइति या चुट्री पंचायत होगे हमारे यहां यू-पी में बलोगं परमुवी जिसका बनता है तो एक टियर्ड और टो टियर्ड अब बात करते हैं तीरी स्तरी हैं तीन इस्तरी, पंचायति राज बस्ता, थिरी टियर्ड, थिरी टियर्ड पंचायति राज सिस्टम, यह कहा कहा पर लागो है, इसमें अधिकान स्राज्जे इसी में आएंगे, तो तीन टियर्ड कौन-कौन से होती हो देख ली जाब, सबसे निचले इस तर पर क्या आजेगे गराम पंचायत उसके ओपर छेत्रिय पंचायत और नमबर थड़ हो जाएगे फिर जिला परिशाद या जिला पंचायत सबसे पहले नंबर पर gram panchayat gram panchayat gram panchayat gram panchayat का मुख्या कोण होता है इसका head-kon gram-prdharn बनता है यह हम इससे पहले वाले वीडियो में चर्चा कर चुके हैं second number पर आईए छेत्रियग penchayat छेत्रियग penchayat और इसी का नाम होगा फिर penchayat samitin तीसा नमबर आजाएगा जिला जिला परिसद या तो जिला पंचायत या परिसद भी हम कहा सकते हैं जिला परिसद यह नमबर तीन पर आजाएगी तो ग्राम पंचायत उसके उपर छिद ये पंचायत और सब से उपर आजाएगी जिला पंचायत ये किन-किन नाज्यों में ल तो यहांपर थीर थी तो पहला हम इसमें लेते हैं कि राजिस्थान, राजिस्थान में लाग हुए है, दूसरा यूपी में लाग हुए है, थर्ड इसमें बिहार आजाएगा, बिहार आन्दरपरदेश, जो बड़े बड़े राज्ये होंगे, mostly यही पर लगो है तो याद करने का यह तरीका होगी कि 5 राज्जिये तो याद कीज़े आप जिसमें 1 इस्तरी है और इसमें 2 इस्तरी उसके भी 5 राज्जिये हो जाएंगे दस, पस्चिमंगाल के अलावा उसमें 4 इस्तरी है उसके अलावा जितने भी स्टेट्स बचते हैं उनमें सभी में तिरी इस्तरी आ जाएगा खास्तोर से यूपी और राजिस्थान में फिर राजिस पर कानून भी बना सकती है हर राज्य को एधिकार दिया गया कि कोई एक्ट इसमें बना सकती है या अमेंडमेंट अगर करना चाहेए एक देखते हैं कि फॉर िर चार इस्तरिये पंचायती राजिवस्था फॉर टिर फॉर टिर पंचायती राज्य सिस्टम किन राज्यों में लागो है उनमें चार इस्तर कौन-कौन से हो गे यह समझे आप तो first हो जाएगा इसमें फिरियस second, third and fourth पहले इस तर पर क्या आएगा जैसे सभी की तरह gram-panchayat इसमें तो क्या आएगा gram-panchayat gram-panchayat second number पर आजाएगा इसमें आचल-panchayat आचल-panchayat ठीक है जी आचल बोलते है regional को, छेतरी है, जुसका को छेतर हो गया, and number third and fourth number third पर आजाएगा आचलिक परिसद आचलिक आचलिक परिसद ये बढ़ा है इसमें, इसे आचल और ये आचलिक, यानि कि गाउं से बड़ा ब्लोक होगा, उससे बड़ा होगा तीसरा इस्तर and number four आजाएगा है, पर जिला पंचायत जिला पंचायत ये डिस्टिक लेवल पर होगा है, तो इसके चार चरण होते हैं, ये किन राज़ों में लागू है सिर्फ पश्चिमे बंगाल में पश्चिमे बंगाल, वेस्ट बंगोल वेस्ट बंगोल ये पश्चिम मंगाल में सिर्फ लागू है, यहाँ पर चार इसतरी पंचायती राज़ोस्ता, फिर से देखेगा पंचायती राज़ोस्ता का जो प्रारम हुआ था, ये राजिस्थान में हुआ था नागोर जिले में नागोर जिला बैलो के मेले के लिए भी परसिद है और उसका एक गाओं है बगदरी बगदरी गाओं में तत्कालिन परदान मंतरी पंडी जौलान नहरू ने सबसे पहले पंचायती राजवश्था लागो करने की बात कही थी 1959 में इससे पहले अगर देखते हैं आंदर परदेश के कुछ छेत्रों में इसे परावविक रूप से 1958 में लागो किया जा चुका है और राजिस्थान के बाद में फिर से आंदर परदेश में लागो किया उसके बाद में फिर तमिन नाडू असंद और करनाटक में लागो किय उसको जब परवर्तन में लागू उसको किया गया चोबिस अप्रेल सन उनिस सो तिरानवे को यही कारण है कि हम चोबिस अप्रेल को एक पंचायती गाज दिवस मनाते हैं फिर उसमें बात आती है कि कितने इस्तर होने चाहिए राज्य सरकार को एक कानून अधिकार पराथे कि वो इसमें अमेंडमेंट करके और उसमें कितने इस्तर बना सकता है आवश्यत्ता पढ़ने पर लेकिन एक condition और भी है किसी राज्य की अगर जनसंख्या 20 लाग से कम है तो वहाँ पर 3 tier नहीं होगी ना ही 4 tier हो सकते उसके वो 2 tier तक होगी केवल 2 उस्तर ही है वो कब होगी अगर किसी राज्य की जनसंख्या कितनी है 20 लाग अगर वहाँ की जनसंख्या 20 लाग या उससे कम होगी केवल वहाँ पर 2 ही इस्तर काम करते है 2 tier 2 tier पंचायती राज्य वस्ता लाग होगी तो लेकिन वर्तमान में 2 tier किन में लाग हो है केवल 5 राज्यों में और 3 tier जादर राज्यों में लाग हो है एक राज्य में चार इस्तरियवे पश्ची मंगाल में राज्य सरकार इस पर कानून बनाती है और इसका प्रारंब कहां से किया गया था एक क्वेश्चन आता है कि 73 वा संविधान संसोधन के तहत जब इसे कानूनी रूप दिया गया था इसके बाद पनिचायती राजववस्ता कहां पर लागू की गई याद रखेगा मद्धे परदेश में लागू की गई थी तो इसके चार आंसर हो जाएंगे परायगी कुरूप से कहां पर लागू ही एक्सपेरिमेंटली आंध परदेश में और इसमें जब नहरुजी ने गोशना की थी ये राजिस्थान के नागूर में लागू ही तीसरे नंबर पर फिर से राजिस्थान के बाद फिर आंध परदेश में लागू की गई और तियत्तरवा संविदान संसोदन पारित होने के बाद ये मद्धे परदेश में लागों की गई थी और महिलाओ के लिए आरक्षन लखा गया था एक बटा तीन की एक तिहाई महिलाओ को आरक्षन दिया जाएगा कहीं भी पंचायती राज वयवस्ता में OBC के लिए आरक्षन की वयवस्ता नहीं है जो इस चैफ्टर में हम पढ़ेंगे लेकिन उत्तर परदेश पंचायती राज अधिनियम 1947 के अंतरगत 2000 में एक और सम्विदान संसोदन किया गया कि वहाँ OBC के लिए आरक्षन की वयवस्त की बात थी यूपी में जो आरक्षन दिया गया है ये संद 2000 में 2000 से इश्राट हुआ है OBC को भी आरक्षन दिया जाने लगा पंचायती राज वयवस्ता में तो क्वेश्चन ही आया है कि क्या पंचायत में पिछडे वर्गों का आरक्षन वहाँ पर मैंसन किया गया तो एक वर्ष 2000 में 73 सम्विधान संसोधन हुआ जिसमें अरुनेचल परदेश में अरुनेचल परदेश में SC का कोमेनिटी की कोई आरक्षन नहीं दिया जाएगा चुकि वहाँ पर ये कोमेनिटी है ही नहीं ये कब हुआ आरक्षन की वर्ष था 83 सम्विधान संसोधन ये वर्ष 2000 में हुआ था इसमें अरुनेचल परदेश में SC के लिए कोई आरक्षन नहीं कोई आरक्षन आरक्षन की वैवस्था नहीं और OBC के लिए आरक्षन का है उत्तर परदेश में तो ये इस तरीके से पंचायती राज़ वैवस्था के ये टियर है इस तरीय तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस राज़े में कौन सा इस्तर लागू है हमारे हाँ उत्तर परदेश में इसका 3 इस्तर ये ढाचा लागू है और किसी राज़े में 1 इस्तर ये 2 इस्तर ये 3 और 4 इस्तर ये व कौन इसकी गोश्चना करता है और निर्देशन और परबंधन कौन इसका करता है अगली वीडियो में इस टोपिक पर बनाने वाले हैं तो मैं आशा करता हूं आपकी समझ आयोगा अगर नहीं तो कमेंट वोक्स में फ्लिक कर बताईएगा ओके थैंक यू